सुप्रभात, मैं Dr Suresh Pandey. साइकिलिंग के साथ सकारात्मक चर्चा में आज हम चर्चा करेंगे सफल लोगों की उन विशेषताओं के बारे में जो हमें सामान्यतः दिखती नहीं हैं। साथियों, जिस प्रकार से समुद्र के अंदर तैरता हुआ एक विशालकाय आइसबर्ग यानी कि बर्फ की शिला का एक तिहाई भाग हमें दिखता है, जिसे हम टिप ऑफ आइसबर्ग कहते हैं। इस विशालकाय शिलाखंड का तीन चौथाई भाग जो पानी के अंदर रहता है वह हमें दिखाई नहीं देता है। ठीक उसी प्रकार से सफल लोगों की सफलता हमें दिखती है। कई बार हमें उनसे जेलेसी भी होती है, ईर्ष्या होती है कि ये व्यक्ति सफल हो गया है, बड़ा सौभाग्यशाली है, बड़ा खुशकिस्मत है। लेकिन यदि हम गहराई में जाएंगे तो हम पाएंगे कि उन सफल लोगों के पीछे अनेकों स्लीपलेस नाइट छुपी हुई है। उन सफल लोग, लोगों की जीवन में अनेकों बार उन्हें असफलता का यानी फेल्योर का सामना करना पड़ा, उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया, उन्हें उनके प्रोजेक्ट को लेकर उनका मखौल उड़ाया गया और उन्होंने अनेकों रातें स्लीपलेस नाइट यानी कि बिना नींद के गुजारी है। उन्होंने अपनी परसिस्टेंस यानी कि अपने दृढ़ता से सफलता पाई है। उन्हों उन्हें अनेकों व्यक्तियों ने क्रिटिसाइज किया, उनका मखौल उड़ाया और उन्हें हतोत्साहित किया, लेकिन वे इन सभी बातों पर ध्यान न देते हुए अपने कार्य में लगे रहे और आज सफलता के मुकाम पर पहुँचे। साथियों, प्रत्येक सफल व्यक्ति के पीछे यही कहानी छुपी हुई है और सफल होने के लिए हमें आज संकल्पित होना पड़ेगा कि जब भी हम कोई कार्य शुरू करते हैं तो उसमें हम फेल हो सकते हैं, दोबारा प्रयास करें। लोग हमें क्रिटिसाइज करेंगे, हमें हतोत्साहित करेंगे, परेशान न हों। लोग हमें हमेशा असफल होने का, असफल लोगों का बहाना का एग्जाम्पल देंगे, हमें उनकी बातों में नहीं आना है। तो साथियों, आइए हम सफल व्यक्तियों की के द्वारा किए गए कार्यों को अपने जीवन में उतारते हुए सफलता के रास्ते पर बढ़ते चलें। धन्यवाद, नमस्कार। Dr Suresh Pandey, सुविनय चिकित्सालय, Kota.